नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों NMMS exam जो का होने वाला है तो विद्यार्थी काफ़ी समय से कमेंट करके कह रहे हैं कि हमें जो है मैथमेटिक्स की भी दोस्तों ऑनलाइन क्लास लेकर आइएगा। तो आप सभी की डिमांड पर यहाँ पर हम लेकर आए हैं क्लास एट का जो एग्ज़ाम होता है NMMS का, उसके अंदर जो मैथमेटिक्स कैसे आती है, यानी कि कैसे कैसे प्रश्न एग्ज़ाम में आते हैं, तो उनके एग्ज़ाम की मैं आपको बताऊं तो लगभग दोस्तों आपके लिए एक टॉपिक लेकर आए हैं, अनुपात समानुपात, रेशियो एंड प्रोपोर्शन। तो इसके दोस्तों एग्ज़ाम में लगभग दो से तीन प्रश्न आते हैं। क्या आते हैं दोस्तों? आपके टोटल जो बीस प्रश्न आते हैं गणित विषय के अंदर, उनमें से दो या तीन प्रश्न आपके अनुपात समानुपात से आते हैं। तो इसका मतलब है कितना इंपॉर्टेंट जो है चैप्टर है आपके लिए। तो अनुपात समानुपात के रिलेटेड कैसे कैसे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं और उन सभी का किस तरीके से हमें सोल्यूशन करना है उसके बारे में हम जानने वाले हैं। कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं जिससे कि आपको रेशियो एंड प्रोपोर्शनल के अंदर कोई दिक्कत ना हो और आप आसानी से इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर जाएं जो एग्जाम में आपके बनेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर क्लास स्टार्ट करने से पहले आपको कहेंगे कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिएगा। और अगर आपने टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन नहीं कर रखा तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पार्ट में दे रखा है, वहाँ पर आपको उसका पीडीएफ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपको NMMS के ऑनलाइन टेस्ट देना है, NMMS के ऑनलाइन टेस्ट में आपको पार्टिसिपेट करना है, तो कुछ भी मत करना, बस गूगल या क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पर आप स्टडी मंदिर सर्च करें। क्या सर्च करें? स्टडी मंदिर आप सर्च करना है। जैसे ही आप स्टडी मंदिर सर्च करते हैं गूगल पर, ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, एक आपको लिंक मिलेगा NMMS का। यहाँ पर आप online test, application form, result, admit card, cut off सारी जानकारी देख सकते हैं। साथ ही में अगर आपको टेस्ट देना तो यहाँ पर देखो टेस्ट का एक सेक्शन बना रखा है जहाँ पर आप मैथ के टेस्ट दे सकते हैं, साइंस का टेस्ट दे सकते हैं, मैथमेटिक्स का एंड सोशल साइंस, यानी कि चारों सब्जेक्ट के टेस्ट आसानी से दे सकते हैं बिल्कुल फ्री में। तो आप स्टडी मंदिर को ज़रूर से विजिट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो देखिए दोस्तों, जो अनुपात समानुपात का जो मतलब है वो मेनली क्या होता है। देखो अनुपात क्या होता है, रेशियो क्या होता है। तो अनुपात का जो मतलब होता है वह होता है बंटवारा। क्या होता है? बंटवारा। मतलब कि कोई भी दो व्यक्ति हैं, कोई तीन चार जितने भी हो सकते हैं, उन सभी विद्या उन सभी व्यक्तियों में बंटवारा करना किसी भी चीज़ का। जैसे कि सपोज करें कि मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मान लीजिए ये ए और बी कोई दो विद्यार्थी, ठीक है, ये ए इधर है, ये बी इधर है। अब मेरे पास क्या है, दस चॉकलेट्स है। क्या है मेरे पास? दस चॉकलेट है। अब इस दस चॉकलेट को मैं ए और बी में मान लीजिए मुझे चाहिए बराबर में, ठीक है, मैं इनको क्या बराबर बराबर में बांटना है। मेरे पास दस चॉकलेट है और दस चॉकलेट्स को मैं ए और बी में दो जनों में बांटना है और चॉकलेट पूरी बांटनी है, ऐसे नहीं कि दो चॉकलेट अपने लिए रख दी, नहीं, ए और बी को दोनों में बांटना है। सर आप भी एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा तो आप क्या कहेंगे? आप तो कहेंगे सर ये तो बहुत ईजी है भाई, एक दोनों को बराबर बांटना है तो ए को पाँच मिल जाएगा, बी को पाँच मिल जाएगा, टोटल काम समाप्त।
सही है ना। तो एक इसका मतलब क्या होता है कि बराबर बांटना। अब अनुपात मतलब ये तो बराबर, बराबर का मतलब क्या होता है वन इस टू वन, यानी कि एक अनुपात एक। बराबर का मतलब होता है, बराबर का मतलब होता है कि दोनों को क्या माने समान, जैसे इसको भी एक मिलना चाहिए इसको एक, यानी एक अनुपात एक बराबर होता है। तो ये रेशियो मिल गया। अब अगर हमें इसको मैथ्स की भाषा में करना पड़ता तो क्या कैसे होता। देखो अगर मैथमेटिक्स की भाषा में करते हैं ना तो क्या करते हैं भाई, असली देखो असली कितनी चीज़, दस चीज़ें हैं, किसको बांटना ए और बी में, तो इनको टोटल करो, एक और एक दो, किसको चाहिए ए का हिस्सा निकालना तो एक ए कर देंगे तो दो, दस में दो का भाग गया पाँच आ जाएगा। बी का निकालना, बी को एक से मल्टीप्लिकेशन करेंगे पाँच आ जाता। इसका अनुपात का मतलब होता है कि बराबर मतलब बंटवारा करना। जैसे मान लीजिएगा बंटवारा मैं आपको दिखाता हूँ। अब अनुपात का देखो एक बंटवारा तो एक होता ही है। दूसरी चीज़ क्या होती है, जिससे किस जैसे कोई भी व्यक्ति कोई भी वैल्यू है उसको कैसे मतलब अनुपात निकालना होता है। जैसे मान लीजिए पंद्रह मैंने लिखा और पच्चीस, अब देखो इनको सरलतम रूप में यानी कि इनको न्यूनतम रूप में कैसे लेकर आएंगे आप। देखो पंद्रह और पच्चीस को न्यूनतम रूप में कैसे लेके आना, देखो एक चीज़ ध्यान रखना, इसको हमेशा ध्यान रखना आप। देखिएगा हमारे पास वैल्यू कितनी थी, पंद्रह पच्चीस थी। अब हमें ऐसी संख्या से इनको देखो इनसे काटना मतलब इनको न्यूनतम रूप में बनाना। अब आए आप कहेंगे कि सर पंद्रह में मैं तीन का भाग देता हूँ तो मुझे पाँच मिलेंगे, और पच्चीस में पाँच का भाग देता हूँ तो पाँच मिलेगा, दोनों काटेंगे एक अनुपात एक आ जाएगा। ये हमारा क्या होगा, गलत होगा। गलत क्यों होगा कि हमें आपने क्या किया, इस संख्या को तीन से काट दिया और इस संख्या को पाँच से काट दिया, जो कि बिल्कुल गलत है। अनुपात क्या कहता है कि समान संख्या से काटना, क्या करना, समान संख्या से, यानी अगर आप इस संख्या को तीन से काट रहे हैं तो इस संख्या को भी तीन से काटना पड़ेगा। अब पच्चीस में तीन का पूरा पूरा भाग जाते नहीं है, इसलिए हमें इन दोनों इस संख्या को नहीं तीन से नहीं काट सकते। अब इस संख्या को किससे काटना पड़ेगा, तो देखो भाई देखो दो से जाएगा नहीं, तीन से जाएगा नहीं, चार से ऑब्वियसली जाएगा नहीं, पाँच से जाएगा। ठीक है, देखो भाई पाँच के पहाड़े में भी पंद्रह आता है और पाँच के पहाड़े में भी पच्चीस आता है, इसका मतलब पाँच क्या है, सूटेबल होगा। तो अगर हम देखो पंद्रह में पाँच का भाग दिया तीन बार और पच्चीस में पाँच का भाग दिया पाँच बार, तो ये देखो ये नया रेशियो आ गया, ये नया अनुपात आ गया तीन अनुपात पाँच। अब ये दोनों संख्या यानी कि इसको आगे नहीं काटा जा सकता। जैसे अगर तीन में तीन का भाग दे दे लेकिन पाँच में तीन का भाग थोड़ी जाएगा। अगर भाई देखो पाँच में पाँच का भाग जाता है लेकिन पाँच में तीन का भाग जाता नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, न्यूनतम रूप आ जाएगा ना। ये छोटा सा छोटा रूप है अनुपात का। इस तरीके से कोई भी संख्या कोई भी हो सकती है। जैसे मैंने कहा छः अनुपात आठ, छः अनुपात आठ है। अब देखो यहाँ पर दो से डिवाइड कर लो भाई, छः में दो का भाग दिया तो कितना मिलेगा तीन, और आठ में छः का दो का भाग दिया तो मिलेगा चार। तो ये देखो तीन अनुपात चार आ गया। इसका मतलब अनुपात आपको समझ में आ गया। अब हमें कुछ देखो क्वेश्चन एग्जाम में कैसे आ सकते हैं उसका मैं बताता हूँ, ठीक है।
मान लीजिए ये हमारा कुछ क्वेश्चन है जो मैं आपको दे रहा हूँ। मान लीजिएगा मेरे मान लीजिएगा बारह सौ पचास रुपये है, ठीक है। अब बारह सौ पचास रुपये है हमारे पास, इसमें हमें बारह सौ पचास को ए और बी को बांटना, क्या बांटना, ए और बी को बांटना है किस अनुपात में। आपको प्रश्न में अनुपात दे रखा होगा कि इस अनुपात में बांटना, ए और बी को बांटना है तीन अनुपात दो में। कितना बांटना, तीन अनुपात दो में। तो मुझे बताइएगा कि ए को कितना मिले, क्या मिलेगा, ए को कितनी राशि मिलेगी। ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर हमें करना है। देखो बारह सौ पचास रुपये टोटल है, ए और बी को बांटना है तो किस अनुपात में बांटेंगे। तो पहली बात का जो मैथ्स का जो आपके किताब में जो रूल दे रखा है ना, मैथ्स का जो किताब के अंदर रूल है उसको समझते हैं, उसके बाद में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। आपकी बुक में क्या दे रखा है, ऐसे दे रखा है, देखो ये ए और बी है तो ए कितना है तीन, मान लीजिएगा एक्स, ठीक है, मान हमें मान मान के एक्स को मान के चलते हैं, तो तीन एक्स प्लस के टू एक्स दोनों के, भाई देखो राशि दो ना भाई, ये राशि दोनों की है, तो मैंने कहा बराबर बारह सौ पचास। तीन एक्स और दो एक्स कितना हुआ, आपने कहा पाँच एक्स बराबर बारह सौ पचास। अब एक्स की वैल्यू निकालनी है, ये यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में यानी गुणा में है तो उधर जाएगा क्या हो जाएगा, भाग में चल जाएगा, यानी बारह सौ पचास में पाँच का भाग देते हैं तो पाँच एकम पाँच, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या इसको री इरेज नहीं कर रहा ना, चलिए देखो पाँच एकम पाँच हो गया, आ, देखो पाँच दूनी दस मिलेगा पाँच ढाई सौ रुपये। अब देखो ढाई सौ क्या आ जाएगी, असली आ जाएगी। अब निकालना किसका, ए का निकालना, तो ए का मतलब तीन से मल्टीप्लिकेशन करो, तो तीन से गुणा करो तो कितना देगा, पच्चीस पच्चीस यानी कि सात सौ पचास आ जाएगी। ए की राशि कितना देगी, सात सौ पचास। और बी का पूछा तो बी को आप क्या दो से मल्टीप्लिकेशन करा तो बी कितने देगी, पाँच सौ आ जाएगी। जिसकी पूछी है उसका निकाल देंगे। अब ये तो क्या आप इसका आंसर आ गया, लेकिन ये क्या टाइम ले रहा है, टाइम ज़्यादा ले रहा है। हमें क्या एग्जाम में टाइम कम होता है तो हमें कम समय में क्वेश्चंस को सॉल्व करना होता है, तो कम समय में क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व किया जा सकता है, तो हमें देखो इत, इतना झंझट करना नहीं, हमें क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। एक बार इरेजर को काम इरेजर है नहीं यहाँ पर। हमें क्या करना है, कम समय में एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करना है, तो कम समय में किस तरीके से कर सकते हैं उसको ध्यान में रखना है। तो एक तरीका आप नोटबुक के अंदर नोट करिएगा, वह तरीका क्या है उसको भी समझ लेते हैं। देखो वह है एक कॉन्सेप्ट आप सीखें, वह कॉन्सेप्ट है, उस कॉन्सेप्ट को देखो, वह कॉन्सेप्ट हमारा है, वह है देखो कॉन्सेप्ट समझ लेना, असली बटला असली बटा नकली, असली बटा नकली इनटू क्वेश्चन। क्वेश्चन मतलब जो आपका एग्जाम में पूछा गया है। अब असली का मतलब क्या है, रियल, रियल बटा यानी जो आपके सामने जो रियल रेशियो है उसके अनुपात में जो रेशियो दे रखा है उस क्वेश्चन को, यानी उसको क्वेश्चन से जो आपको एग्जाम में पूछा गया है उससे मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। अब असली बट्टा नकली आपने कहा सर ये क्या है, तो ये देखो ये आएगा जवाब मिलेगा आपको।
असली का मतलब है कि आपको क्वेश्चन में वैल्यू कितनी दे रखी है, मतलब वैल्यू मतलब आपने कहा सर 1250 दे रखी है तो 1250 ऊपर ऊपर लिखा। नकली का मतलब है कि ये 1250 किसके बराबर है, आपने कहा सर ये 1250 है ना, वो ए और बी को दो को दो जनों में बांटनी है, यानी कि ये इनका क्या हिस्सा है। तो ये देखो 1250 क्या टोटल राशि है, टोटल, तो इन दोनों का टोटल कर दो, तीन और दो कितना हो गया, पाँच हो गया, आपने कहा पाँच लिखा। अब क्या करना है, क्वेश्चन, क्वेश्चन मतलब पूछा किसका है, यहाँ पर पूछा है ए का, ए की वैल्यू, तो ए का अनुपात कितना है, आपने कहा ए का अनुपात तीन है, कितना है, तीन है, तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो पाँच से काटा, पाँच दूनी दस बचेगा दो, पच्चीस पच्चीस, पाँच और जीरो। अब कि तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो पच्चीस या पचहत्तर कितना जाएगा, सात सौ पचास करेक्ट आंसर आ जाएगा। बहुत सिंपल, यही हमारा आंसर आ गया। अगर आपको बी का पूछता, बी का पूछता तो बी की वैल्यू कितनी है, दो, तो तीन की जगह दो से मल्टीप्लाई कर दे, पाँच सौ आंसर आ जाता। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है, ठीक है दोस्तों, बहुत सिंपल है। ओके, यानी जो भी पूछे, जैसे यहाँ पर मल्टीप्लाई पूछा, कुछ भी हो सकता है। अगर मैं यही कहता आपको, अगर मैं आपको कहता इसका अंत, अंतर बता, जैसे मान लीजिएगा ए और बी का रेशियो कितना है, मान लीजिए ए और बी का रेशियो है तीन अनुपात चार, ठीक है। अब इनका, इनका जो अंतर है कुछ भी हो सकता है, इनका अंतर मान लीजिएगा सात, तो मुझे बताइए बी की वैल्यू कितनी है। अब इसको कैसे करेंगे, देखो पहली बात असली कितना दे रखा है, असली हमारे पास क्या है, ये अस, असली मतलब सात, सात क्या है, इसका असली अंतर है, तो मुझे बताओ इसका नकली अंतर क्या है। आप देखिए ये क्या इसका असली अंतर है, तो इसका नकली अंतर कितना है, नकली मतलब रेशियो वाला, तो इनका अंतर मतलब तीन और चार का डिफरेंस कितना, ए का तो एक रखो नीचे से, क्वेश्चन क्या पूछा है बी का, तो बी की वैल्यू कितनी है चार, चार से मल्टीप्लाई करेंगे अट्ठाईस आंसर आ जाएगा। बहुत सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए दोस्तों ये बहुत सिंपल है। अब इनके बीच में अंतर हो सकता है, उनका गुणा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, बस ये फॉर्मूला आप अपनाएगा, आंसर करेक्ट आएगा, बिल्कुल सही आएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों अब हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे, जैसे कि ये रहा क्वेश्चन है ना, ये आपका क्वेश्चन है, एग्जाम में ऐसा बन सकता है। क्वेश्चन देना है और क्वेश्चन देकर उसका आंसर करना है। क्वेश्चन कह रहा है कि दो सौ दस रुपये राम और श्याम में सात अनुपात तीन के अनुपात में बांटने पर दोनों से प्राप्त धन कितना होगा। दोनों से प्राप्त पूछा क्या है, दोनों से प्राप्त क्रमशः धन पूछा है, यानी कि दोनों की अलग अलग धन कितना है। पहली बात तो हमें क्या अपनाना है, असली बट्टा नकली। असली बट्टा नकली का कॉन्सेप्ट है और वही कॉन्सेप्ट आपको उत्तर लेके आएगा, असली बटा नकली।
इंटू क्वेश्चन। अब असली में कितना है, आपने कहा 210 है, कितना 210। अब असली बटा नकली, नकली मतलब क्या है, ये 7 और 3 के अनुपात में बांटना है। तो ये, ये क्या टोटल है, क्या है 210 क्या टोटल है, तो 7 और 3 कितने हुए, आपने कहा 10 हो गए, कितने हुए, 10 हो गए। अब क्वेश्चन में पूछा देखो अलग अलग निकालना है दोनों से, तो पहले मैं राम का निकाल लेता हूँ। राम राम का अनुपात कितना है, आपने कहा 7 है, 7 से मल्टीप्लाई करेंगे, जीरो पहले में काट जीरो जीरो इक्कीस को 7 से मल्टीप्लाई किया एक सौ सैंतालीस, ये किसका आ गया, राम का आ गया। अब श्याम का निकाल दीजिएगा। श्याम का मतलब देखो इस जो है ना ये सात, सात की जगह कितना रखेंगे, 3, क्योंकि सात श्याम का अनुपात कितना है 3 है, 3 रखिएगा। 21 को 3 से मल्टीप्लाई करा दीजिएगा 63, तो कितना आंसर रहेगा 147 and 63 is the correct answer. बहुत सिंपल, ए आंसर करेक्ट हो गया। कितना सिंपल क्वेश्चन है, देखते ही उड़ा देना आंसर आ गया। चलिए दूसरा क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, ये रहा। ए और बी की आयु का अनुपात दो अनुपात पाँच है, बी और सी की आयु का अनुपात तीन अनुपात चार है, तो ए और बी और देखो यहाँ पर हमें असली बटा नकली का कॉन्सेप्ट लागू नहीं है, लेकिन हमें इनको अनुपात में बांटना है। तो यहाँ पर देखो कितने जने हैं, आपने कहा 1 2 3 है, तो 3 लिख दो, ए बी, ए अनुपात बी अनुपात सी। ए और बी की अनु, बी का अनुपात कितना है, दो अनुपात पाँच है, दो अनुपात पाँच लिखा, ठीक है। बी और सी का रेशियो तीन अनुपात चार है, तो देखो बी और सी का, सर आपने कहा बी तो यहाँ पर भी आ गया, तो बी का कॉमन आ गया, मतलब बी दो बार आ गया, इसलिए हमने बी, बी बीच में रखा। तो देखो तीन अनुपात चार यहाँ लिखा। अब जहाँ पर जगह है वहाँ पर उस पास वाले को नंबर दे दीजिएगा, ठीक है। जहाँ पर जगह है वहाँ पर पास वाले को नंबर दे दीजिएगा। आपने कहा सर यहाँ पर जगह है और यहाँ पर जगह है, तो जहाँ जगह है उनको सेम नंबर दे दीजिएगा। तो यहाँ पर देखो इसके पास में कौन सी संख्या है, 3 है। कितनी है दोस्तों, इसके पास संख्या कौन सी, 3 है, तीन, यहाँ 3 भर दीजिएगा। यहाँ पर कौन सी संख्या 5 लेनी है, ये पास वाली संख्या 5 भर देंगे। अब इनका क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन करा देंगे। दो तिया छः, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, छः अनुपात पंद्रह अनुपात बीस, ऑप्शन ए करेक्ट है। अब आप इनको देखो, ये 15 में देखो 5 के पार्ट से कट रहा है, 20 भी 5 के पार्ट से कट रहा है, लेकिन 6 जो है वो भी 5 के पार्ट से कट नहीं रहा, इसलिए ये हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। पूरा नहीं काट सकते, option number A correct answer है। इसको आप ऐसे भी कर सकते हैं, देखो दो अनुपात पाँच है ए और बी का अनुपात, एंड यहाँ पर सी है, ठीक है। सी की वैल्यू कितनी है, आपने कहा सी का अनुपात 4, यानी कि दो अनुपात पाँच और तीन अनुपात चार, ऐसे कर लें, ठीक है। ऐसे दो तिया छः, पाँच तिया पंद्रह और बीस, आंसर करेक्ट आ गया, ठीक है।
ओके, दो क्वेश्चन आपके सामने है, कोई नहीं दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखो दो क्वेश्चन क्या है, सेम टू सेम दे रखे हैं तो उनका आंसर कर लेंगे। दो प्राकृत संख्याएं तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है, उनका अनुपात इक्कीस साठ है। देखो कितनी संख्या है, आपने कहा यहाँ पर क्या है, गुणनफल है, मतलब कि असली बटा नकली का कॉन्सेप्ट निकालना है, हमें छोटी संख्या पूछी है। तो असली क्या है, असली इक्कीस सौ साठ है। कितना है दोस्तों, इक्कीस साठ क्या है असली, असली बटा नकली। नकली का मतलब देखो असली में क्या है, गुणनफल है, तो इसके नकली क्या है, नकली में रेशियो क्या है, तीन अनुपात पाँच है। तो तीन अनुपात पाँच को जोड़ेंगे क्या, नहीं, ये तो गुणनफल है, इसका मतलब असली में तीन अनुपात पाँच और तीन का भी गुणनफल करेंगे, पाँच का भी गुणनफल करेंगे। तो तीन को पाँच, तीन इंटू पाँच कितना हुआ, पंद्रह हुआ। तो नकली में कितना हो गया, पंद्रह हो गया। पंद्रह नीचे लिख देंगे। और पूछा क्या है, तो छोटी संख्या बताइए। देखो तीन अनुपात पाँच में छोटी संख्या कौन सी है, आपने कहा छोटी तीन है, तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखो यहाँ पर जब भी ऐसा प्रश्न आए ना, दो संख्या देकर गुणनफल पूछे, तीन संख्या देकर गुणनफल पूछे, तो उनका अलग करना है। अब ऐसा नहीं कि एक से देखो इससे मल्टी पाँच से काट दूँ, नहीं, पहले ऐसा नहीं काटना, पहले ना इसको काटें, क्या करें, पहले इसको काटेंगे। तो पंद्रह में इक्कीस भाग देंगे तो पंद्रह में एक बार जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या कर लिया, एक बार भाग चले जाएगा, फिर बचेंगे छः, पंद्रह चौक साठ, फिर बचेगा साठ में चार, यानी कि एक सौ चौवालीस आया। अब देखो दो संख्या है ना यहाँ पर, दो प्राकृत संख्या, तो हमेशा इनका क्या करना है, स्क्वायर रूट निकलना, ठीक है। अब एक सौ चौवालीस किसका वर्ग है, आपने कहा बारह का वर्ग, क्या बारह का वर्ग है, और तीन को मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, बारह तिया छत्तीस आंसर आ जाएगा, option number A answer correct है, ठीक है। चलिए इसी प्रकार दोस्तों आगे बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न दे रखा है, दो संख्या दो अनुपात तीन में और उनका गुणनफल चिन्ह है, तो उनका योगफल कितना है। देखो सिर्फ पूछा योगफल, योगफल मतलब दोनों को जोड़ना है, ठीक है। अब दो संख्या दो अनुपात तीन में असली में क्या है, असली कितना है, नाइन्टी सिक्स है, ये क्या है, इनका गुणनफल है, तो नकली में गुणनफल कितना है, दो अनुपात तीन है, दो को तीन से मल्टीप्लाई किया छः आ गया। पूछा क्या है, इनका योगफल, योगफल मतलब इन दोनों का दो, देखो आप ए का निकाल दीजिएगा, उसके बाद में तीन का निकाल देंगे, जो आंसर आएगा उसको जोड़ दीजिएगा, करेक्ट आंसर होगा। लेकिन आप इतना मत करो, आप क्या करो, हमें पूछा इनका योगफल पूछा ना, तो देखो योगफल पूछा तो मतलब दो और तीन कितने हो गया, पाँच हो गया, बस पाँच जोड़ दो भाई। अलग अलग करोगे उनको, उनको उनके बाद में जोड़ेंगे तो ही वो वही आंसर आएगा, डायरेक्ट करोगे तो ही वही आंसर आएगा। तो छः में छिन्नू में छः का भाग देंगे सोलह, अब सोलह का यहाँ क्या करना, वर्ग करना, सॉरी स्क्वायर रूट। सोलह किसका वर्ग है, आपने कहा चार, तो चार को पाँच से गुणा कर देंगे, चारों पंजे बीस, तो बीस आंसर आ जाएगा, option number B. Option number ये ए है, ये बी है, ये सी एंड डी है, ठीक है। थोड़ी मिस्टेक हो गई, चलो कोई दिक्कत नहीं, option A is the right answer.
अब देखो संख्याएं आ गई तीन, तीन संख्याएं पाँच अनुपात छः अनुपात सात में है और उन सम, सभी संख्या गुणनफल दे, क्या देगा गुणनफल, असली गुणनफल कितना है पाँच हज़ार छः सौ सत्तर, असली बटा नकली, नकली मतलब इन तीनों का आपस में मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन करो, छः को सात से मल्टीप्लाई किया फोर्टी टू एंड फोर्टी टू को हमने पाँच से मल्टीप्लाई किया, ये मिलेगा दो सौ दस। ठीक है, तो यहाँ दो सौ दस कहाँ रखना, नीचे रखना। ठीक है, पूछा क्या है तो सबसे बड़ी संख्या मुझे बताओ, इन तीनों में सबसे बड़ी कौन सी है, पाँच छः या सात? आपने कहा सात, तो सात से गुणा करा दो, बस आंसर आ जाएगा। जीरो से जीरो काटेंगे, इक्कीस से कम इक्कीस, इक्कीस दूना बयालीस, दो बार गया, बयालीस जाने के बाद में बचेगा कितना फोर्टीन, तो ये कितने बार मिलेगा सात बार। अब यहाँ पर संख्या कितनी है, तीन संख्या है, तीन संख्या है तो क्या करेंगे, उनका घन करें, क्या करेंगे, घनमूल निकालेंगे। तो मुझे बताइएगा कि सत्ताईस किसका घनमूल है, क्यूब रूट है, तो आपने कहा सर तीन का है, तीन का है तो तीन को हमें सात से मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, सात या इक्कीस, इक्कीस किस में, ऑप्शन सी में आंसर। बहुत सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं। इक्कीस क्या आएगा, करेक्ट आंसर आ गया दोस्तों, बहुत सिंपल क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दे रखा है, इनको करना देखिएगा, दो संख्याओं दो अनुपात तीन का अनुपात है, प्रत्येक संख्या में छः जोड़ दें तो उनका अनुपात पाँच अनुपात सात होता है। तो देखो ऐसे करेंगे, ट्रिक है, देखो सिंपल क्वेश्चन है, देखो ये दो अनुपात तीन है, इनमें छः जोड़ना, तो इसमें सिक्स जोड़ूंगा मैं एंड इसमें सिक्स जोड़ूंगा तो कितना मिल रहा है पाँच अनुपात सात। अब देखो मैं डायरेक्ट आपको ट्रिक बता रहा हूँ, ठीक है, ट्रिक क्या है, आ, इनको आपस में देखो दो को सात से गुणा करो और तीन को पाँच से गुणा करो, तो आपने कहा सात दूनी कितना होता है चौदह और पाँच तिया पंद्रह, इनका डिफरेंस कितना हुआ एक का हुआ, ठीक है, तो एक नीचे लिखा। अब छः को सात से किया, छः से तो बयालीस और छः को पाँच से किया, पाँच अंक तीस, मतलब बारह आ गया। अब पूछा क्या है तो बड़ी संख्या, बड़ी संख्या कौन सी है तीन, तीन से मल्टीप्लाई कर दिया, बारह तिया छत्तीस, ऑप्शन नंबर यहाँ मिस्टेक नहीं की, दो दो तीन दो तीन पाँच होगा तो पैंतीस, दो अनुपात तीन प्लस छः जोड़ देते हैं तो पाँच अनुपात सात हो जाता है, दो चौदह पंद्रह एक लगा छत्तीस मेरे ख्याल से ऑप्शन में नहीं तो छत्तीस यहाँ लिख दे, ठीक है, थर्टी सिक्स कर दीजिएगा ऑप्शन ए, ठीक है, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत सिंपल था, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हम्म क्वेश्चन तो यही है। चलिए यहाँ पर मेरे ख्याल से पाँच होना, ठीक है। हाँ अच्छा पाँच था क्वेश्चन में, पाँच था, गलती से मिस प्रिंट हो गया, छः हो गया, ठीक है। पाँच से करके देख लेते हैं, कुछ नहीं दिक्कत है। दो अनुपात तीन प्लस पाँच, पाँच बराबर पाँच अनुपात सात, चौदह एक लगेगा, पाँच पैंतीस और पच्चीस, दस का रेशियो तीस, हाँ तीस ऐसा आंसर है, ठीक है। चलिए अब ये वाला क्वेश्चन है, ऐसा प्रश्न जब भी आए ना उसका एक ही सॉल्यूशन होता है। आठ, इक्कीस, तेरह, इकतीस के प्रत्येक पद में कौन सी संख्या जोड़ दी जाए ताकि वह समानुपाती हो जाए, आपस में समानुपाती हो जाए। और ये वाला क्वेश्चन भी सेम है, इसी पैटर्न पर काफ़ी बार क्वेश्चन बने। तो जब भी दोस्तों ऐसा प्रश्न आता है ना, ऐसा प्रश्न आपको जब भी देखने को मिलता है तो उसका एक ही सॉल्यूशन है। अब इस क्वेश्चन को आप करेंगे ना, अगर x मान के करेंगे ना तो बहुत टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, इतना टाइम हमारे पास एग्ज़ाम में होता नहीं है। तो इस क्वेश्चन को किस तरीके से विदाउट x मानकर किया जा सकता है, उसको कैसे सॉल्व किया जा सकता है, उसको बताएंगे, ठीक। चलिए दोस्त जल्दी से आप बताना कि ये क्वेश्चन सॉल्व होगा, बहुत सिंपल है। अब ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए बहुत सिंपल है कि आप ये दो अनुपात ऊपर लिखें और इन अनुपात को नीचे लिखें। जैसे ये आठ अनुपात इक्कीस से ऊपर लिख दिया और तेरह अनुपात इकतीस से इनको यहाँ लिख दिया। अब इनका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करा दीजिएगा, इकतीस को आठ से एंड तेरह को इक्कीस से करेंगे, यही है ना। तो इकतीस को आठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये मिलेगा दो सौ चौबीस और यहाँ अठहत्तर, दो सौ अड़तालीस है ना। तेरह को इक्कीस तो ये मिलेगा हमें दो सौ तेरह तिहत्तर, तो टू सेवेंटी थ्री मिला है। अब करना क्या है कि हमें इन दोनों का डिफरेंस करना है। तो देखो दो सौ तिहत्तर का डिफरेंस, देखो दो सौ तिहत्तर में से दो सौ अड़तालीस जाएंगे तो कितना बचेगा, आ, ये बचेगा आठ पाँच, पाँच और ये पाँच मिलेगा एंड यहाँ पर दो, पच्चीस मिलेगा दोस्तों ऊपर। और ये जो संख्या है आपस में इन दोनों का जोड़कर, अब देखो इनका एक बार तो मल्टीप्लाई करके उसका लिख दिया, अब दूसरी बार क्या करना, आठ को इकतीस से गुणा करेंगे तो कितना मिलेगा, सॉरी आठ इकतीस में आठ जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा थर्टी नाइन, एंड इक्कीस और तेरह कितने हो गए यहाँ पर जो है ट्वेंटी फोर, कितना हुआ ट्वेंटी फोर, सॉरी थर्टी फोर है ना। अब इनका डिफरेंस करो, उनतालीस में यानी कि थर्टी फोर जाएंगे मिलेगा पाँच, तो पच्चीस में पाँच का भाग दिया पाँच मिलेगा, तो वह संख्या कौन सी है पाँच, ठीक है।
अब देखिए अगला क्वेश्चन दे रखा है, ये इससे भी सेम क्वेश्चन है कि प्रत्येक पद में जोड़ने पर समानुपात हो, तो कुछ भी नहीं करना, अनुपात दो अनुपात ऊपर लिखो पाँच अनुपात तेरह और दो अनुपात नीचे लिखो बाईस अनुपात फोर्टी सेवन। अब इनका आपस में मल्टीप्लिकेशन करा दीजिएगा, पाँच और सत्ताईस को मल्टीप्लिकेशन करेंगे हम, जब पाँच और सत्ताईस को गुणा कराएंगे एक बार, एक सेकंड देखिएगा, ये मिलेगा छियालीस तेईस दो सौ पैंतीस है ना, दो सौ पैंतीस, और ये हमें मिल जाएगा अपना अट्ठाईस और टू एटी सिक्स। अब इनका अंतर निकाल दीजिएगा, दो सौ छियासी में से दो सौ पैंतीस घटाएंगे कितना मिलेगा हमें, घटाने पर मिलता है इक्यावन पाँच फिफ्टी वन। और दूसरा काम क्या है कि इन दोनों से मल्टीप्लिकेशन, सॉरी इन दोनों को जोड़ो भाई, देखो आपस में एक बार जोड़ना है एक बार गुणा करना है और उसका अंतर निकाल कर भाग देना है। इक्यावन देखो सैंतालीस और पाँच कितने हुए बावन हो गए, और तेरह और बाईस हो गए अपने कितने हुए पैंतीस हुए। अब इन दोनों को घट घटा दीजिएगा, बारह ये मिलेगा अपना सात और ये सत्रह, सत्रह रखेंगे नीचे। अब इक्यावन में सत्रह का भाग देंगे, सत्रह का सत्रह और सत्रह इक्यावन, तीन आंसर आ जाएगा, बहुत सिंपल है, ठीक है सी। अब आप जितनी बार इसकी प्रैक्टिस करेंगे आप आंसर निकाल देंगे, ये ऑप्शन सी करेक्ट है, ठीक है। चलिए चलिए अब ये ये क्वेश्चन दे रखा है, देखो कुछ भी नहीं करना, दो अनुपात तीन दे रखा है, लिखा लिखा दो अनुपात तीन, यहाँ पर कितना जोड़ रहे हैं भाई, आप देखो जोड़ रहे हो घटा रहे हो कुछ भी कर रहे हो एक ही बात है, पाँच और यहाँ लिखा पाँच, जोड़ना मतलब प्लस, नए रेशियो कितना बन रहा है पाँच अनुपात सात। पहला काम है सात को दो से मल्टीप्लाई करो, कितना आता है सात दूनी कितना हुआ दोस्तों, सात दूनी चौदह हुआ। उसके बाद में पाँच को तीन से मल्टीप्लाई करो, पाँच दिया पंद्रह, अंतर कितना है, डिफरेंस कितना है आपने का पंद्रह और चौदह का अंतर एक, तो एक रखो नीचे। दूसरा काम है पाँच को सात से मल्टीप्लाई पैंतीस एंड पाँच को पाँच से पच्चीस, इनका डिफरेंस कितना है यहाँ पैंतीस में से पच्चीस आएंगे कितना मिलेगा दस, दस ऊपर लिखा। अब पूछा क्या है क्वेश्चन में, क्या पूछा हुआ है बड़ी संख्या मतलब अनुपात तीन का रेशियो, तो दस को तीन से देखो दस में एक का भाग देंगे दस आएगा, दस को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तीस, आंसर आ जाएगा option number C answer correct है। ओके चलिए अब ये वाले क्वेश्चन है, देखो इनको कर सकते हैं, क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली। यहाँ पर क्या है, जब यहाँ पर चार देखो यहाँ पर दे रखा है एट आठ अनु आठ एक्स है, ये ये देखो ये जो चिन्ह लगा ना ये है समानुपात का, ठीक है, ये समानुपात का साइन है अड़तालीस एंड थर्टी सिक्स। देखो ये चार है समानुपाती है। अब देखो ये यहाँ पर ही जो लगा हुआ ये समानुपात का चिन्ह है, मतलब जहाँ पर दो अनुपात होते हैं ना वो समानुपात का चिन्ह होता है। तो हमेशा क्या होता है, ये क्या होते हैं अपने अनुसार, यानी कि इनमें देखो समानुपात है तो इनका गुणा कैसे होता है ऐसे, देखो आठ को छत्तीस से मल्टीप्लाई करना है एंड एक्स को फोर्टी है, ऐसे होता है ना कि ऐसे, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप इसको इससे मल्टीप्लाई करा दो, इससे इससे मल्टीप्लाई करा दो, या फिर आप इसको इससे गुणा कराओ, इसको इससे गुणा कराओ, गलत होता है। हमेशा कैसे मल्टीप्लाई होता है, ऐसे होता है, आठ को छत्तीस से एंड एक्स को फोर्टी एट से, ठीक है। तो कराना है हमें एक्स की वैल्यू पता करनी है, तो क्या करो आठ इंटू थर्टी, मैं लिखा आठ इंटू थर्टी सिक्स और नीचे क्या है एक बार देखिएगा, पहली बात देखो एक्स इंटू थर्टी, देखो एक्स एक्स को गुणा करा दीजिएगा अड़तालीस से एंड बराबर हमारा कितना होगा छत्तीस इंटू आठ से। अब क्या करना है, एक्स की वैल्यू पता करनी है, तो ये अड़तालीस क्या यहाँ पर गुणे के अंदर है तो यहाँ आएगा तो भाग में हो जाएगा, तो छत्तीस इंटू आठ बटा कितना होगा अड़तालीस, आठ एकम आठ, आठ छंग अड़तालीस, छः एकम छः और छः छंग छत्तीस, यानी छः आंसर करेक्ट है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, यदि एक्स एक्स अनुपात आठ इक्यासी देखो एंड चार इंटू एक्स, तो यहाँ क्या करना, देखो इसको एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा एक्स स्क्वायर आ जाएगा। चलिए और इक्यासी को चार से मल्टीप्लाई करें, इक्यासी इंटू चार, तो कितना x square is equal to चौबीस सॉरी बत्तीस और चार चौंतीस, यानी कि सॉरी तीन सौ बीस। यहाँ पर क्या स्क्वायर लगा हुआ है तो एक्स एक्स निकालेंगे एक्स की वैल्यू, तो यहाँ क्या हो जाएगा स्क्वायर रूट लग जाएगा। तो तीन सौ चौबीस किसका वर्ग है, तीन सौ चौबीस किसका स्क्वायर रूट है, आपने कहा अठारह, अठारह का वर्ग कितना होता है तीन सौ चौबीस होता है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई अठारह आ गई, option number A answer correct होगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन था, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये क्वेश्चन एग्जाम में आपके NMMS exam में काफ़ी बार बना हुआ है। क्वेश्चन क्या पूछा है, एक चतुर्भुज के कोण एक अनुपात चार अनुपात दो अनुपात तीन रूप में है, तो पहला कोण कितना होगा। देखो ये हमें असली बटा नकली वाला कॉन्सेप्ट लागू करना है। असली बटा नकली मतलब असली, असली में चतुर्भुज का कोण कितने डिग्री का होता है। मैंने अगर मैं आपसे पूछूं कि त्रिभुज जो ट्रायंगल है, ट्रायंगल का जो तीनों डिग्री कोण कितना होता है, वह 180 डिग्री का होता है। मान लीजिएगा ये कोई त्रिभुज है जिसमें ये अपना समकोण 90 डिग्री का है और ये मान लीजिएगा अपना 60 डिग्री का है, तो मुझे बताओ ये कोण कितना होगा। आपने कहा सर टोटल तो होता है 180 डिग्री, अब जिनमें से ये 90 डिग्री का है, ये 60 डिग्री का है, तो ये दोनों कितने हो गए डेढ़ सौ हो गई, तो ये बचा हमें चाहिए एक सौ अस्सी, तो ये कितना बचेगा तीस डिग्री। यहाँ पर ये कोण तीस डिग्री का होगा। उसी प्रकार चतुर्भुज क्या होता है, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है तीन सौ साठ डिग्री होता है। ये ये इसका ये मान लो नाइन्टी डिग्री का है, ये भी अपना नाइन्टी डिग्री का है, ये भी अपना नाइन्टी डिग्री का है, ये भी अपना नाइन्टी डिग्री का है। तो चतुर्भुज के चारों कोणों का योग होता है तीन सौ साठ डिग्री। तो असली में रियल में कितना है, आपने कहा तीन सौ साठ है, और नकली में, नकली कितना दे रखा ये नक, नकली मतलब ये है, तो नकली देखो यानी कि हमने चारों जो नब्बे डिग्री कोण है उन सभी को जोड़कर तीन सौ साठ डिग्री पाया है। तो यहाँ पर इन इनको भी जोड़ेंगे ना भाई, ये असली है तो नकली में देखो यहाँ पर इन सभी को जोड़ो, एक और चार पाँच, पाँच और दो सात, सात और तीन दस, तो दस आ गया। अब पूछा किसका है, क्वेश्चन मार्क जो पूछा है, क्या पूछा है, तो पहला कोण, पहला कोण कितना है दोस्तों, पहला कोण एक डिग्री का है, तो एक से मल्टीप्लाई करा दो, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो कट जाएगा, छत्तीस को एक से मल्टीप्लाई कराएंगे तो कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगर मैं पूछता कि दूसरा कोण कितना है, दूसरा कोण कितना है, आपने कहा सर दूसरा मतलब दूसरा कोण कितना है, चार डिग्री का है, तो चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो छत्तीस को दोस्तों चार से मल्टीप्लाई करते चौबीस, यहाँ हासिल लगेगी दो, बारह और एक सौ चौवालीस डिग्री होता। लेकिन यहाँ पर हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है, पहला कोण ही पूछा है, मतलब कि जो पूछा वही आंसर ला सकते हो अगर आपने नकली बटा असली का, सॉरी असली बटा नकली का कॉन्सेप्ट में दिमाग रखा तो। तो असली मतलब जो रियल वैल्यू है और नकली मतलब इन जिनको जिनके आपस में करने से हुई है उनको ध्यान में रखकर आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो अनुपात एंड समानुपात की क्लास आपको पसंद आई होगी। अब इस क्लास में हमने जो यानी कि जो मेनली क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं उनको अच्छे से डिस्कस किया है। और आगे की जो नेक्स्ट क्लास होगी, एक क्लास में आप सोच रहा हूँ कि एक क्लास आपके लिए और लूँ अनुपात समानुपात की, एंड उस क्लास में जो एज से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, आयु के क्या बनते हैं, आयु संबंधी प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं, तो उनको भी हम सॉल्व कर लेंगे, जिससे कि ये जो है चैप्टर पूरा आपका जो है क्लियर हो सके। ठीक है, तो दो तीन प्रश्न एग्जाम में आ सकते हैं, तो ध्यान रखना, अलग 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 स्टेट के अलग अलग एग्जाम होते हैं, तो अलग अलग शिफ्ट में उनका जो है पेपर में क्वेश्चन आएंगे, तो जैसे ही क्वेश्चन आएंगे आप फटाक से उनका आंसर दे देंगे। तो आज की क्लास अगर आपको आई है पसंद तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।